तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Exercise 17.4, जो कि आपका डिविजिबिलिटी का जो रूल है, जो नियम है, उस पर बेस्ड सभी प्रॉब्लम्स हैं। तो I hope कि आपने डिविजिबिलिटी का नियम जरूर पढ़ा होगा, लेकिन एक्सरसाइज को बनाने के लिए आपको डिविजिबिलिटी का जो नियम है, जो रूल्स है, वो आना चाहिए। तो फटाफट से हम लोग एक्सरसाइज को यहाँ पे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, राइट। तो फटाफट से अगर यदि आप ये स्क्रीन आपको धुंधला अगर दिख रहा हो तो फटाफट से इसको थोड़ा सा आप अच्छा क्वालिटी में कर लेना, ठीक है। यदि मेरा पढ़ाने का स्पीड अगर स्लो है तो आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लेना, ठीक है। और आप किसी भी माध्यम के विद्यार्थी हो, जो भी मैं पढ़ाने वाला हूँ यहाँ पे सभी के सभी चीज़ों, चीज़ें समझ में आने वाली है, गारंटी। चलो तो यहाँ पे शुरू करते हैं हम लोग आज का कार्यक्रम। चलो ठीक है, यहाँ पे कह रहा है कि verify the given number and divisible by two और नॉट, ठीक है। कह रहा है कि आपको यहाँ पे बताना है कि जो ये नंबर है ये टू से डिविजिबल होगा या नहीं होगा। तो देखो टू से डिविजिबिलिटी का एक नियम है। टू से डिविजिबिलिटी का क्या नियम है कि कोई भी नंबर अगर टू से डिविजिबल है, ध्यान से सुनना मेरी बात, कोई भी नंबर अगर टू से डिविजिबल है तो उसके वंस प्लेस पे, कौन से प्लेस पे, उसके वंस प्लेस, देखो ये कौन सा प्लेस होता है, वंस, जिसको इकाई बोलते हैं, इसको टेंस दहाई बोलते हैं, इसको हंड्रेड जिसको सैकड़ा बोलते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा बोलते हैं हिंदी में, और ये ऐसे में unit place, tens place, hundred place ऐसे बोलते हैं, इसी को वंस टेंस हंड्रेड भी बोलते हैं ना, ठीक है। चलो तो यूनिट प्लेस पे, अगर यूनिट प्लेस पे देखो टू से, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि आपको जांचना है कि टू से डिविजिबल कौन-कौन है या नहीं है, ठीक है। तो चलो जो होगा उसको आपको यस करना है और जो नहीं होगा उसमें नॉट लिखना है, ठीक है। चलो तो देखो मैंने यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ कि टू से डिविजिबल का नियम क्या है कि जीरो, टू, फोर, सिक्स और एट, इन पांचों में से अगर कोई भी zero, two, four, six, eight, इन पांचों में से कोई भी अगर यूनिट प्लेस में यानी कि इकाई के स्थान पे इन पांचों में से कोई भी अगर आता है तो समझ लेना कि वो टू से डिवाइड है। तो देखो यहाँ पे ये यूनिट प्लेस है, इकाई का स्थान है, इकाई के स्थान हमें बाकी से मतलब नहीं है, बाकी से कोई मतलब नहीं है, हमें इकाई को देखना है। इकाई पे टू इन पांचों में से है क्या, zero two four six eight में से कोई है क्या, तो हाँ यहाँ पे टू है। इसका मतलब है कि ये टू से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, यस यस क्या हो जाएगा, हाँ। अब यहाँ पे देखो ये सेवन है, ये के ये यूनिट प्लेस है, ये टेंस है, ये हंड्रेड है, तो यहाँ पे इन पांचों में से one zero two four six eight में से कोई है क्या यहाँ पे, तो कोई नहीं है, है ना। डिविजिबल बाई टू होगा क्या, नहीं होगा। यहाँ पे देखो ये सिक्स है, वंस प्लेस पे क्या है, वंस टेंस हंड्रेड, हमें तो केवल ये पहला प्लेस देखना है, तो क्या है यहाँ पे सिक्स है, तो ये इन पांचों में से कोई है क्या, हाँ बिल्कुल है सिक्स, तो इसका मतलब ये टू से टू से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। मैंने टिक किया है यानी कि हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, ये वंस है, ये टेंस है, ये हंड्रेड है और ये थाउजेंड है, यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार। क्लियर है। हमें तो इस प्लेस से मतलब है, नाइन है तो ये पांचों में से कोई है क्या, नाइन नहीं है, इसका मतलब ये टू से जो है वो डिविजिबल नहीं होगा। अब यहाँ देख लेते हैं, वंस टेंस हंड्रेड, देखो ये वंस है, ये टेंस है, ये हंड्रेड है और ये थाउजेंड है और ये टी टी एच, ये टेन थाउजेंड है। तो हमें तो वंस प्लेस को देखना है, क्या वंस प्लेस पे आपका ये आ, आ, मतलब ये zero two four six eight में से कोई है क्या, नहीं है, तो इसका मतलब ये क्या है, ये टू से डिविजिबल नहीं है, टू से डिविजिबल नहीं है। तो ये समझ में आया, ठीक है। तो यहाँ पे नो नॉट होगा और यहाँ पे यस होगा कि हाँ डिविजिबल है, यहाँ पे नॉट होगा, ठीक है, नहीं है, और यहाँ पे नॉट होगा, यहाँ भी क्या होगा, नॉट, ठीक है। ये समझ में आया। दूसरा नंबर पे आते हैं, ठीक है। चलो तो दूसरा नंबर को मैं ऊपर थोड़ा सा कर लेता हूँ। चलो जी ऊपर आ जाओ, दूसरा नंबर टू नंबर, ठीक है। चलो टू नंबर, अब टू नंबर को देखो कैसे, आपको इस बार क्या जांचना है कि थ्री से डिविजिबल है या नहीं, ठीक है। किससे आपको बताना है कि थ्री से डिविजिबल, तो थ्री से डिविजिबिलिटी आप कैसे चेक करोगे, क्या करते हैं, जितना भी इसके अंदर में नंबर रहता है सभी नंबर को ऐड करते हैं। तो देखो three plus two plus four, तो कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच, अब पाँच और चार नौ, और जब ऐड करके जो ये नंबर आता है, ये नाइन आया ना मेरा, तो ये नाइन क्या थ्री के टेबल में आता है, तो हाँ आता है। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, थ्री से क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा। मैंने टिक किया, तो इसका मतलब सर आप ये कहना चाहते हो कि ये जो भी नंबर रहेगा सबको ऐड कर दो, ऐड करने के बाद जो योग फल आएगा यानी कि जो सम आता है उसको वो थ्री के टेबल में अगर आता है, थ्री के पहाड़े में अगर आता है तो वो क्या हो जाएगा, थ्री से डिविजिबल हो जाएगा। तो हाँ बिल्कुल ऐसा ही बात है। अब इसमें इसको भी कर लो, देखो two plus five plus zero plus zero करो जरा, टू प्लस फाइव क्या होता है seven, seven plus zero seven, seven plus zero seven, तो क्या आ गया सेवन। तो क्या टू थ्री के टेबल में सेवन आता है, नहीं आता है, थ्री के टेबल में सेवन नहीं आता है, इसका मतलब ये नहीं होगा, मैं क्रॉस किया हूँ, ये थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। अब यहाँ देख लो, ये इसमें बताओ ज़रा, इसमें चलो देखो कर लेते हैं, two plus zero plus three plus two plus five, ठीक है, सबको ऐड करो, टू प्लस जीरो तो टू ही हो जाएगा, two plus three five, five plus two seven, और सेवन प्लस फाइव क्या होता है ट्वेल्व। तो क्या थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है, तो हाँ आता है, थ्री फोर जा, तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा नंबर ये two two zero three two five यानी कि twenty thousand three hundred twenty five जो है ये थ्री से डिविजिबल हो जाएगा, टिक कर दिया मैंने। चौथा नंबर, उसी तरह चौथा नंबर क्या करोगे, eight plus three plus eight plus one plus two, तो कितना हो जाएगा आठ और तीन ग्यारह, ठीक है, आठ तीन ग्यारह और ग्यारह और आठ उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, बीस और दो बाईस, ठीक है, आठ और तीन ग्यारह, ठीक है, ग्यारह और आठ उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, बीस और दो बाईस, क्या आ गया, ट्वेंटी टू आया। तो क्या थ्री के टेबल में ट्वेंटी टू आता है? नहीं आता है, है ना, थ्री के टेबल में ट्वेंटी टू नहीं आता है। इसका मतलब ये नंबर जो है थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। क्लियर हुआ? फाइव नंबर, फाइव नंबर क्या हो जाएगा, देखो मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ, देखो फाइव नंबर का nine plus four plus two plus four plus one, ठीक है। अब देखो nine plus four thirteen, thirteen plus two fifteen, fifteen plus five, है ना, नौ चार तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह और ये पाँच बीस, ये ट्वेंटी आ रहा है। तो ट्वेंटी जो है, ट्वेंटी जो है ये थ्री के टेबल में आता है? नहीं आता है। इसका मतलब जो है ये नंबर जो है ये थ्री से डिविजिबल नहीं होगा, पांचवा नंबर। क्लियर हुआ? तो थ्री से डिविजिबिलिटी का नियम कैसे पहचानते हैं? सबको ऐड करते हैं, जितना भी इसके अंदर में नंबर रहता है, डिजिट रहता है, सभी डिजिट को ऐड करके फिर देखते हैं कि ऐड करने से जो आता है, फिर देखते हैं कि वो थ्री के टेबल में आता है या नहीं आता है। अगर आता है तो जाएगा, नहीं आता है तो नहीं जाएगा वो पूरा का पूरा नंबर। ओके, तो ये था टू का नियम का, सॉरी थ्री का था और टू नंबर प्रॉब्लम का था। अब थ्री में चलते हैं, ठीक है, चलो थ्री में देख लेते हैं। कह रहे हैं कि which which the given number are divisible by five. Five से कौन कौन डिविजिबल है? तो फाइव से नियम है, फाइव का क्या नियम है कि इसके वंस प्लेस पे यानी कि इकाई के स्थान पे, वंस यानी कि यूनिट के स्थान पे क्या आना चाहिए, जीरो रहे या फाइव रहे, ये दोनों में से कोई अगर इकाई के स्थान पे रहे, ये पहला स्थान पे, ये इसको यूनिट और इकाई भी बोलते हैं, ओ लिख रहा हूँ ना, ये यूनिट है, इकाई का स्थान। तो देखो जीरो और फाइव यही दोनों में से कोई एक रहेगा तभी होगा, नहीं तो नहीं होगा। देखो देखो यहाँ पे क्या है, टू है, यहाँ में तो इन दोनों में से एक चाहिए था, नहीं है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, फाइव से, यानी कि nine hundred thirty two five से डिविजिबल नहीं होगा। यहाँ पे क्या है, फाइव है, ठीक है, तो उन दोनों में से है क्या, जीरो या फाइव में से कोई एक है क्या, फाइव है वंस प्लेस पे, तो यानी कि ये फाइव से क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, वंस प्लेस पे जीरो है, मैंने कहा कि कोई भी रहे, दोनों में से कोई एक भी रहे तो ये क्या हो जाएगा, फाइव से डिविजिबल हो जाएगा। ये है चौथा नंबर, यहाँ पे फोर है, वंस प्लेस पे जीरो और फाइव में से होना चाहिए, यहाँ तो फोर है, तो इसका मतलब ये फाइव से डिविजिबल नहीं होगा। यहाँ पे नाइन है, तो क्या ये फाइव से डिविजिबल, ये नहीं होगा। क्लियर बातें समझ में आ गई? अब चलो ये समझ में आया, चलो आगे फोर नंबर, चलो देखो इस बार आपको क्या करना है, डिविजिबल बाई सेवन, तो सेवन से देखो, ये सेवन से देखो five six zero by seven करो तो सेवन वन जा सेवन और सेवन कितने जा में, सेवन के सेवन एट जा में जाता है ना, तो और ये जीरो डाल दो, इसका मतलब ये डिविजिबल हो जाएगा, ये कट जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है, क्योंकि सेवन के टेबल में फिफ्टी सिक्स आता है तो ये कट गया, इसका मतलब ये सेवन से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो गया। अब सेवन नाइन्टी वन क्या ये डिविजिबल है सेवन से, तो देखो करके देखो seven ninety one by seven, तो सेवन वन जा सेवन, ठीक है, और सेवन से ये नाइन को वो करो आप, सेवन सेवन वन जा में सेवन जब डिवाइड करते हैं तो, और ये टू बचेगा टू वन, यानी कि सेवन से मैं कह रहा हूँ सेवन नाइन्टी वन ऐसे करके देख लो, सेवन वन जा सेवन, ये ख़त्म हो गया, नाइन नीचे आया तो सेवन वन जा फिर से सेवन, फिर क्या बन जा टू, और ये वन नीचे आया, क्लियर है, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, देखो ट्वेंटी वन, तो ये ख़त्म नहीं हो गया सब नीचे में, तो वन वन थ्री, यानी कि ये क्या हो रहा है, डिविजिबल हो गया, ठीक है। अब उसी तरह से आप इसको भी जांचोगे सेवन से और आप इसको भी जांचोगे सेवन से, तो ये हो जाएगा और ये नहीं होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको क्या कर लेना है, बना लेना है, ठीक है। और मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों ये आपका ख़त्म हो गया, ठीक है। हो माय गॉड, यानी कि ये जो वीडियो सीरीज़ थी, यानी कि चैप्टर एक्सरसाइज 17.4 के लगभग फाइव पार्ट, पांच पार्ट बने हैं। इन पांचों पार्ट को काफ़ी अच्छे से आप लोग देख लेना, तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और भी आपको तगड़ा कंसेप्ट चाहिए तो आपको यहाँ पे बुक में आपको दिया हुआ है डिविजिबिलिटी के बहुत सारे नियम, लगभग 11 नियम दिए हुए हैं, है ना। तो इसको भी आप लोग देख लेना। देखो यहाँ पे लिखा है very verification of divisible divisibility by eleven, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे सेवन का दिया हुआ है कि सेवन से कैसे जानोगे कि सेवन से डिवाइड होगा, एट से डिविजिबिलिटी का नियम, ठीक है, है ना। उसी तरह से टेन का, फोर का, ठीक है, फाइव का, सिक्स, नाइन का, सिक्स का, थ्री का, टू का, ठीक है। तो ये सब मैंने कवर किया है, क्लियर क्लियर है कंसेप्ट में। तो मेरे प्यारे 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 टमाटरों, ये आपका सफ़र यानी कि एक्स, ये एक्स चैप्टर 17 का आज सफ़र समाप्त होता है। तो मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आप ज़रूर मुझे एक थम्सअप दे देना, है ना, थम्सअप मतलब एक लाइक they देना। और मेरे प्यारे प्यारे टमाटरों, आप मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर, एक नए एनर्जी के साथ। सो टेक केयर। अगर वीडियो को, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, यदि आपने कुछ सीखा हो तो एक लाइक और एक थम्सअप, एक कमेंट और शेयर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो तो फटाफट से आप चलते हैं अपने अपने घर। चलो फटाफट।